तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बात को हम लोग सबसे पहले Jacob Fatu से। तो भाई Jacob Fatu हमें स्मैकडाउन में नहीं देखने को मिले, वो अपनी समर स्लैम वाली इंजरी को सेल कर रहे थे। अब वो इंजरी एक्चुअली में लेजिट है या नहीं है वो तो नहीं पता, लेकिन इतना पता है कि वो टेलीविजन पे नहीं थे। अब वो कब तक टेलीविजन पे नहीं होने वाले हैं, कब वापस आ सकते हैं, इसको लेकर अपडेट है। पीडब्ल्यू इंसाइडर का कहना है Jacob Fatu is expected to return by the end of August. PW Insider के अकॉर्डिंग Jacob Fatu अगस्त एंड होते होते, यानी इस महीने के एंड होते होते वापस आ जाएंगे टेलीविजन पे, यानी कि स्मैकडाउन पे। अब इसका मतलब है कि Jacob Fatu कुछ और एपिसोड्स मिस करने वाले हैं। अगले एपिसोड में रोमन रेंस प्रेजेंट होने वाले हैं, वहां पे Jacob Fatu फिर से नहीं होने वाले हैं, यानी कि वापस से रोमन एंड Jacob Fatu का इंटरेक्शन हमें देखने को नहीं मिलेगा। तो WWE इस चीज़ को बिल्कुल सेव करके रख रही है भाई, कुछ बहुत मैसिव प्लान्स हैं जो कि मैं आगे आपके साथ शेयर करूंगा अगली वीडियो के अंदर। फिलहाल अभी इस चीज़ को आप जान लो कि Jacob Fatu इस महीने के एंड तक वापस आ जाएंगे। एंड ये मत भूलना भाई, Jacob Fatu tag team champion है, one half of the tag team champion है। Jacob Fatu नहीं जीती थी वो टाइटल टामा टोंगा के साथ में, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर टाइटल डिफेंड करनी है तो क्या Jacob Fatu का होना जरूरी है? इसका आंसर मैं करता हूँ, ऐसा नहीं है। WWE जो है इस रूल को कंपलसरी नहीं रख रही है। Jacob Fatu अगर नहीं भी रहेंगे तो भी ये टैग टाइटल डिफेंड हो सकती है। Tama Tonga and Tonga Loa defend कर सकते हैं इस टाइटल को। इसके बारे में बात करते हैं, डेव मेल्जर कहते हैं the tag team champions are whoever two man Solo Sikoa picks, so Tama Tonga and Tonga Loa can defend them. Jacob Fatu when he comes back can defend them. They never did explain this on television, but this is the WWE explanation. इनका कहना है कि टेलीविजन पे इस चीज़ को ऐसे एक्सप्लेन नहीं करा गया, लेकिन WWE इस प्लान को लेकर चल रही है कि सोलो सिकोआ जिस भी दो मेंबर को चुनेंगे ब्लड लाइन से वही टैग टीम चैंपियंस बन जाएंगे। भले ही भाई Jacob Fatu ने टाइटल जीती है, लेकिन अगर सोलो सिकोआ कहते हैं कि ये title Tonga Loa and Tama Tonga defend करेंगे तो ये चीज़ होगी। ये हमें पुरानी ब्लड लाइन में भी एक बार चीज़ देखने को मिली थी। तो ये बेसिकली फ्री बर्ड रूल है, मतलब कोई भी डिफेंड कर सकता है टाइटल को। तो इनके अकॉर्डिंग वेट नहीं करना पड़ेगा WWE को Jacob Fatu का, अगर इनको टाइटल्स डिफेंड करानी है बैश इन बर्लिन में तो लाइक ईजिली टाइटल को डिफेंड करवा सकते हैं टोंगा लोआ से भी। तो ये अभी कहानी है करेंटली, मतलब कोई लिमिटेशन नहीं है, Jacob Fatu नहीं भी आएंगे तो भी ये टाइटल वाला जो सिस्टम है वो स्मूथली चलेगा। तो DIY के साथ ही इनका मैच होने वाला है, मुझे ऐसा लगता है रीमैच होगा। बाकी अभी के अकॉर्डिंग ये कुछ अपडेट है Tonga Loa Tama Tonga Jacob Fatu को लेकर, इनमें से कोई भी टाइटल को डिफेंड कर सकता है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में। एंड ये एक मेजर स्टोरी है भाई, मेजर अपडेट है, यह है वाइपर Randy Orton को लेके। तो Randy Orton ने भाई WWE के साथ एक नई डील साइन करी है एंड एक गुड न्यूज़ है भाई, शायद Randy Orton पाँच साल और रिटायर नहीं होने वाले हैं। शायद Randy Orton दो हज़ार उनतीस तक एक्टिव सुपरस्टार के तौर पर ही कम्पीट करेंगे। फाइटफुल सिलेक्ट की न्यूज़ है, the word internally is that Randy Orton has agreed to a new five year deal with WWE. A new five year deal would keep Orton with the company until late twenty twenty nine. कहना है इंटरनली WWE के सोर्सेज का मानना है कि Randy Orton अग्री कर चुके हैं एक नई पाँच साल की डील के लिए WWE के साथ में, यानी कि एक नई डील को ये साइन कर चुके हैं, यानी तो ऑलमोस्ट करने वाले हैं। मतलब मान लो ये लॉक है, ऐसा तो है नहीं कि Randy Orton नहीं करेंगे तो कहीं और चले जाएंगे, ये WWE के साथ ही रहेंगे हमेशा से। भाई Randy Orton लॉयल रहें तो वो लॉयल रहेंगे। अब अगर ये पाँच साल की डील साइन करते हैं, मल्टी ईयर डील साइन करते हैं, तो Orton दो हज़ार तक कंपनी के साथ रहेंगे, जो कि ये कर चुके हैं बताया जा रहा है। तो ऐसे में Randy Orton कंपनी के साथ लॉन्ग टर्म के लिए लॉक हो चुके हैं एंड दो हज़ार उनतीस तक वो आपको देखने को मिलेंगे, वो भी दो हज़ार उनतीस के बिल्कुल एंड तक। तो शायद उसके बाद ही कहीं ऑर्टन रिटायर होते हुए दिखेंगे। अब दो हज़ार उनतीस भाई कौन सा रेसलमेनिया होगा? इस साल रेसलमेनिया फोर्टी हुआ, रेसलमेनिया फोर्टी फाइव, प्रोबेबली रेसलमेनिया फोर्टी फाइव में हमें Randy Orton रिटायर होते हुए दिखें। दो हज़ार उनतीस के एंड तक Randy Orton आपको कॉन्ट्रैक्ट में देखने को मिलेंगे WWE के साथ में। अभी के अकॉर्डिंग ये अपडेट है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Bad Blood को लेके। तो भाई Bad Blood के ticket sales को लेके नई अपडेट निकल के सामने आई है रसल टिक्स की तरफ से, वो देख लेते हैं, आप लोग देख सकते होगे। अवेलेबल टिकट्स भाई पाँच सौ चौरानवे यानी कि five hundred ninety four, छह सौ में से छह कम। करंट सेटअप कैपेसिटी 13,815 की डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं thirteen thousand two hundred twenty one tickets, यानी कि ऑलमोस्ट सेम है। यहाँ पे तो उन्होंने बताया भी नहीं है कि कोई टिकट वगैरह चेंज हुआ या फिर नहीं, पता नहीं यहाँ पे नंबर्स घटे वटे हैं कि नहीं, लेकिन अभी के अकॉर्डिंग मुझे तो सेम ही साउंड कर रहा है। अभी पिछले वीडियो मुझे जाके देखनी पड़ेगी अपनी, जब मैंने Bad Blood की ticket sale शेयर करी तो। अगर याद हो आपको मैंने आखिरी बार आपको क्या अपडेट बताई थी इसको लेकर तो कॉमेंट कर देना। अभी भाई पाँच सौ चौरानवे टिकट्स यानी लगभग छः सौ टिकट्स और बाकी, एंड अभी बहुत टाइम है Bad Blood को, अभी अगस्त आधा बाकी है, उसके बाद अपना पूरा सितंबर बाकी है, अक्टूबर के बिगिनिंग में है Bad Blood, तो ये ईजिली सोल्ड आउट होने वाला। सो एंड होना भी था भाई, ऐसे कोई सेटअप कैपेसिटी बहुत पचास हज़ार की नहीं है, तेरह हज़ार चौदह हज़ार लोग बैठेंगे, WWE इसको पंद्रह सोलह हज़ार बोलेगी, तो इतना आप मान के चलो। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Pentagon Jr को लेके। ऐसा बोलो भाई कि मैं रे फिनिक्स की भी साथ में बात कर रहा हूँ, हालांकि उनको लेके अपडेट नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि अगर Pentagon Jr आ रहे हैं तो रे फिनिक्स भी आएंगे, इनको लेके रूमर्स है। Pentagon Jr को लेके क्या अपडेट है? Pentagon Jr को लेकर अपडेट है कि वो प्रेजेंट होने वाले हैं इस हफ्ते ऑरलैंडो में। Multiple sources within WWE are of the belief that Pentagon Jr will be in Orlando at some point this week. Wrestle Purist world wide की अपडेट है, इनका कहना है मल्टीपल सोर्सेज का मानना है, WWE के अंदर जो मल्टीपल सोर्सेज है उनका मानना है कि Pentagon Jr Orlando में प्रेजेंट होने वाले हैं इस हफ्ते, यानी कि WWE के साथ ऑलमोस्ट इनकी डील शायद कंफर्म हो चुकी है, आप ऐसा मानो। एंड शायद ये ऑरलैंडो में जाके चीज़ों को या तो फाइनलाइज करेंगे, नहीं तो अपना वर्क चालू करेंगे। अब रे फिनिक्स को भी लेके रूमर्स है, इवन डैनियल गार्सिया करके एक टैलेंट है AEW के अंदर, उनको भी लेके रूमर्स है कि WWE उनमें इंटरेस्टेड है, लेकिन अभी डैनियल गार्सिया थोड़े कंफ्यूज नहीं कि उनको AEW के साथ रहना या फिर WWE के साथ आना है। अभी बहुत सारे ऐसे AEW talents है जो कि WWE की तरफ आ रहे हैं, आने वाले हैं ऑलमोस्ट। रिकी स्टार्क्स का भी हमको पता है, वो स्पॉट किए जा रहे हैं रेगुलरली विद जेड कारगिल, तो बहुत कुछ चल रहा है एक साथ में। फिलहाल Pentagon Jr को लेकर अपडेट है। Pentagon Jr guys आपको बहुत ही जल्दी WWE प्रोग्रामिंग पे भी देखने को मिल जाएंगे। अब देखो भाई ये आपको NXT में देखने को मिलते हैं या फिर सीधा मेन रोस्टर में, अभी के अकॉर्डिंग इनको लेके लेटेस्ट अपडेट ये है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में जो कि अगेन Brock Lesnar को लेके एक बार फिर से लेसनर को स्पॉट करा गया है एंड एक बार फिर से लेसनर को नए लुक में स्पॉट करा गया है। लेसनर का लुक फिर से चेंज हो गया भाई, आप देख सकते होगे।
आखिरी बार मैंने इनकी पिक्चर आपके साथ शेयर करी थी तो उस टाइम पे लेसनर के पास कोई बियर्ड नहीं थी। अब मुझे नहीं लगता है कि इतनी जल्दी इनकी बियर्ड इतनी ग्रो हो गई है, तो या तो वो पिक्चर थोड़े पहले की होगी, मतलब लेटेस्ट नहीं थी, लेकिन हो सकता है थोड़े पहले क्लिक करी गई होगी। लेकिन ये आप देख सकते हो कि भाई लेटेस्ट अपीयरेंस Brock Lesnar की, यहाँ पे लेसनर एक नए अंदाज में देखने को मिल रहे हैं, नए बियर्ड स्टाइल के साथ में। यहाँ पे लेसनर की दाढ़ी भाई बीच से नहीं है, साइड से है एंड ये लुक हल्क हॉगन वाला लुक है। ये लेसनर की जो पिक्चर है मुझे आप में से ही किसी एक सब्सक्राइबर ने शेयर करी, तो भाई को thanks, मैं स्क्रीनशॉट लगा दूंगा जिसने भी शेयर करा। अगर आपको भी ऐसी कोई एक्सक्लूसिव अपडेट मिलती है तो आप भी मुझे शेयर कर सकते हो वीडियो में शाउट आउट पाने के लिए। बाकी लेसनर भाई यहाँ पे गंजी में देखने को मिल रहे हैं एंड जीन्स में, तो फुल बैडेस्ट लुक है, सेम वही काउबॉय वाला लुक, ऊपर वो काउबॉय वाली हैट है एंड बाकी चश्मा देखो भाई यहाँ पे लटका के रखा है लेसनर ने, तो फुल दबंग वाला लुक है। बियर्ड स्टाइल चेंज हो गई है लेसनर की। सोचोगे WWE के अंदर भाई इस बियर्ड के साथ आते लेसनर तो कैसे लगते हैं। हालांकि मुझे लगता है कि इसका WWE रिटर्न से कोई कनेक्शन नहीं है। रिसेंटली में स्पॉट बहुत करा जा रहा है लेसनर को, हर जगह कहीं ना कहीं स्पॉट किए जा रहे हैं लेसनर, लेकिन मुझे नहीं लगता इसका कोई कनेक्शन है WWE के रिटर्न से। मुझे सिर्फ ऐसा लगता है कि ये चिल कर रहे हैं, मजे मार रहे हैं भाई, टाइम पास कर रहे हैं एंड इसीलिए बियर्ड स्टाइल भी बहुत चेंज होती है, सब कुछ बहुत बदल रहा है, तो बस मजे ले रहे हैं लेसनर अपनी लाइफ के। करेंटली WWE के अंदर जब आना होगा तो आएंगे, मैं आपको अपडेट बताते रहता हूँ, जो भी कुछ न्यूज़ आती है तो जो भी कुछ न्यूज़ आएगी मैं आपको बताते भी रहूँगा, लेकिन उसके लिए भाई आपको चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो यह है लेसनर की लेटेस्ट अपीयरेंस। क्या है भाई आपके थॉट्स इसके बारे में कमेंट करके बताना। मैं तो बस चाहता हूँ कि इस लुक के साथ नहीं तो बिल्कुल क्लीन सेव लेसनर WWE के अंदर वापस आए, चाहे जब आए, रेसलमेनिया में आए, चाहे रंबल में आए, चाहे कभी भी आए। फिलहाल भाई इस वीडियो के लिए बस यही कुछ न्यूज़ अपडेट्स थी। I hope so आपको इस वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिली हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसी WWE की न्यूज़ इन्फॉर्मेशन सबसे पहले जानने को मिलती रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। मिलूंगा मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।